Students, welcome to your English class. Today I am going to teach you chapter number 10, Rip Van WinkLe from your English textbook. ये जो चैप्टर है वो एक स्टोरी है रिप नाम के आदमी की, जिसको कि काम करना बिल्कुल पसंद नहीं है, उसको सिर्फ आराम करना और सोते रहना ही पसंद होता है। और उसके इस आदत की वजह से उसके साथ क्या होता है ये हम इस स्टोरी में जानेंगे। So let's start the class. Rip Van WinkLe was a lazy man. He slept the whole day. His wife tried her best to get Rip Van WinkLe to take up a job. When he did get a job, he was asked to leave because he slept too much. Rip Van WinkLe एक आलसी इंसान था। लेजी का मतलब है आलसी। आलसी कौन होते हैं? जिनको कोई काम करना बिल्कुल पसंद नहीं आता है, उनको सिर्फ बैठे रहना या लेटे रहना ही उनको अच्छा लगता है। और अगर उनको कोई काम भी बोला है ना तो वो कभी काम नहीं करते। और उसी तरीके का एक इंसान था रिप। अब उनकी जो वाइफ है वो हमेशा उसको काम करने के लिए बोलती रहती थी कि तुम कुछ काम करो, कुछ पैसे घर पे लाओ ताकि हम खाने पीने के सामान खरीद सके, बच्चों का स्कूल में भेज सके, कपड़े खरीद सके। तो वो उसको बार बार बोलती रहती थी। और रिप है कि उसको बिल्कुल भी काम करना पसंद नहीं था, और अगर उसको कहीं काम मिल भी जाए तो वो काम करता नहीं था, वहाँ पे भी जाके सोया रहता था। इसलिए जहाँ पे भी ये काम पे जाता है वहाँ का जो ओनर होता है, जो मालिक होता है, वो उसको काम से निकाल देता था, क्योंकि कोई सोता रहे तो उसको थोड़ी कोई काम पे रखेगा। तो रिप को जहाँ पे भी जाए उसको काम से निकाल देते थे। One day Rip Van WinkLe, tired of his wife telling him to get a job, ran up a mountain with his favourite companion. अब क्या होता है ना, रोज रोज जब वाइफ बोलती रहती है कि तुम काम करो, तुम काम पे जाओ, काम पे जाओ, तो रिप को ये पसंद नहीं आता था। तो एक दिन वो क्या करता है कि घर पे किसी को बताए बगैर घर से निकल जाता है और पहाड़ों के ऊपर चला जाता है। और साथ में होता है उसका कंपेनियन, उसका डॉगी, कंपेनियन है ना उसका साथीदार। अब वो चलते चलते पहाड़ों के ऊपर झरने वगैरह क्रॉस करके एकदम ऊपर के तरफ पहुंच जाता है, जहाँ पे कोई भी उसके पास पहुंच ना सके। और उसको ऐसा लगता है यहाँ पे मुझे कोई भी ढूंढेगा नहीं और मैं जितना यहाँ पे सोना चाहूँ मैं सो सकता हूँ। और एक और बात है, जो आलसी इंसान होता है, जिसको उठ के दो कदम चलना भी नहीं पसंद होता है, ये क्या करता है, पहाड़ों के ऊपर पहुंच जाता है, जिसको कि उसने कभी अपने लाइफ में नहीं किया होता है।
He was just getting back his breath when he heard someone calling his name Rip Van Winkle. अब ये वहाँ पहाड़ों के ऊपर एकदम ऊपर पहुँच के आराम करने बैठा ही होता है, क्योंकि ये बहुत चल के ऊपर तक आया होता है और थक गया होता है। तो वो आराम करने जैसे ही बैठता है तो उसको एक आवाज़ सुनाई देती है जो कि कोई उसको उसके नाम से बुला रहा है। Strange, nobody knows me here, then who is calling me. Rip सोचता है कि ये तो बहुत अजीब बात है, यहाँ तो कोई मुझे नहीं पहचानता, फिर भी कोई मुझे अब मेरे नाम से बुला रहा है। Thought Rip Van Winkle. He turned around and saw a funny man carrying a big barrel. अब जैसे ही वो आवाज़ सुनता है उस तरफ वो मुड़ के देखता है कि कौन मुझे मेरे नाम से बुला रहा है यहाँ पे। तो वो एक अजीब सा, एक फनी लुकिंग मैन को देखता है वहाँ पे, और उसके, उसने एक बहुत बड़ा बैरल, एक बहुत बड़ा कंटेनर उठा रखा होता है। The funny looking man said, please help me carry this barrel to my friends a little below the stream. वो रिप से कहता है कि मुझे थोड़ा हेल्प कर दो, ये बड़ा सा जो बैरल है, जो कंटेनर है, उसको मुझे पहाड़ों के नीचे लेके जाना है जहाँ पे मेरे फ्रेंड्स है, तो क्या तुम मेरी मदद करोगे? Rip Van Winkle had climbed so far up the mountain to avoid work. Here was a man asking for help. अब रिप एक आलसी बंदा जिसको काम करना पसंद नहीं है, इसलिए वो घर से भागा था। अब देखो यहाँ पे एक आदमी उसको कहता है कि मेरी हेल्प करो। He first decided to refuse but then thought. पहले रिप सोचता है कि मैं इसको मना ही कर देता हूँ, फिर वो सोचता है let me help the poor man then I can rest. चलो पहले मैं इस इंसान की हेल्प कर देता हूँ, उसने मुझसे हेल्प मांगा है ना, तो मैं उसको हेल्प कर देता हूँ, उसके बाद तो मैं आराम करूँगा, फिर कोई मुझे रोकने वाला नहीं है। So he and the funny looking man walked down to a cave in the mountain below the stream. अब ये उस फनी लुकिंग मैन की हेल्प करने का सोचता है और उससे जो कंटेनर होता है, जो बैरल होता है, वो खुद उठा लेता है और उसके साथ चलते चलते वापस पहाड़ों के नीचे आ जाता है। और ये लोग चलते चलते कहाँ पहुँच जाते हैं? एक केव के वहाँ। केव का मतलब होता है गुफा। पहाड़ों के बीच में जो गुफे बने होते हैं वहाँ पहुँच जाते हैं। There Rip Van Winkle saw many other funny looking man. वहाँ पे रिप क्या देखता है कि इस फनी लुकिंग मैन के जैसे ही दूसरे भी अजीब से दिखने वाले लोग वहाँ पे उस पहाड़ के नीचे जो गुफा होता है उसके अंदर है।
All of them were playing they ignored him. वो सब क्या कर रहे थे? ये अजीब दिखने वाले लोग क्या कर रहे थे? कुछ ना कुछ खेल रहे थे। और रिप और ये दूसरा आदमी वहाँ पहुँचता है तो वो लोग उस इन पर ध्यान नहीं देते और अपने खेल में लगे रहते हैं। As soon as the barrel was placed on the ground, the man pulled out mugs, dipped them into the barrel and drank something. अब जो कंटेनर या बैरल जो रिप ने उठा रखा था, वो जैसे ही वो नीचे रखता है, ये सारे अजीब से दिखने वाले लोग अपने अपने कप मग उठा के लेकर आते हैं और इसके अंदर से, इसके अंदर जो पानी होता है वो पीने लगते हैं। It was strange sweet drink. अब ये कैसा ड्रिंक था ये तो पता नहीं कि वो क्या था उसके अंदर, लेकिन वो मीठा था। Rip Van Winkle too dipped a mug in the barrel and drank it. अब रिप दूसरों को ऐसा करते देखकर वो भी क्या करता है, एक मग उठा के उस बैरल में जो पानी होता है वो पी लेता है। It tasted good. अब उसको जब ये पिया तो उसको बहुत टेस्टी लगा। He had one more mug. After having three mug he fell asleep. अब उसने तीन मग पानी पी लिया। उस बैरल में से तीन बार मग में से पानी निकाल के वो पी लिया। अब पीने के बाद क्या होता है कि वो सो जाता है। When he woke, he saw that all funny looking men had gone. He called out his dog, but there was no response. अब ये सब होने के बाद वो सो जाता है। सो के जब वो उठता है तो वो देखता है कि ये जो अजीब दिखने वाले लोग हैं वो तो कोई भी नहीं है वहाँ पे। और वो अपने डॉगी को भी ढूंढता है जो कि उसके साथ आया था, वो भी नहीं दिखता है। वो उसको आवाज़ लगाता है लेकिन कोई जवाब नहीं आता है। He could not believe he had slept the whole day and night. अब वो सोचता है ऐसे कैसे मैं पूरी रात और पूरा दिन सो गया, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। He got up, his joints ached. अब नींद से वो जागता है और अपनी जगह से उठता है तो क्या होता है कि उसको बदन सारे उसके दर्द होते हैं कि वो ये सोचता है कि मैं बहुत देर तक सो गया, इस वजह से मेरे बॉडी में पेन हो रहा है। As he started walking back home, he saw the village down below which somehow seemed changed. अब वहाँ पे जो पहाड़ों के पहाड़ों पे रिप सोया था, नींद से जागने के बाद उसने अपने डॉगी को आवाज़ लगाई। डॉगी ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। फिर वो उठ के धीरे धीरे अपने गाँव की तरफ बढ़ने लगा। जैसे ही वो गाँव में पहुँचता है तो उसको ऐसा लगता है कि गाँव में कुछ बदलाव आए हैं, कुछ चेंज हुआ है। When he entered the village he saw new faces. और जैसे वो गाँव के अंदर आता है, अपनी घर की तरफ बढ़ता है, तो उसको अनजाने चेहरे दिखते हैं। जिन लोगों को वो पहचानता नहीं है, ऐसे लोग गाँव में उसको दिखते हैं। सारे के सारे नए चेहरे होते हैं। All the people looked at him and rubbed their chins. अब सब रिप की तरफ भी देखते हैं और अजीब नज़रों से देखते हैं और अपने अपने गालों पे मारते हैं, ये स्लैप जैसा करते हैं। क्यों करते हैं? Seeing them to do this, Rip Van Winkle did the same. अब जब दूसरे ऐसा कर रहे हैं ना, तो रिप भी वैसे ही करने लगता है। अब क्यों ऐसा करते हैं पता है? क्योंकि जब हम किसी को देखते हैं, हम सोचते हैं कि नहीं ये तो अब हम कभी मिल नहीं पाएँगे, और अचानक मिलते तो हमको ऐसा लगता है कि शायद हम सपना देख रहे हैं, तो हम अपने आप को मारते, पिंच करते हैं, है ना। तो गाँव वाले भी इसी तरीके से कर रहे थे रिप को देख के। अब रिप को तो ये बात समझ में नहीं आई और वो खुद भी उसी तरीके से बिहेव करने लगा। To his surprise he found that he had grown a foot long beard overnight. जब वो खुद अपने गालों को सहलाता है या अपने गालों को पकड़ के खींचने की कोशिश करता है, तो वो देखता है कि उसकी तो बहुत लंबी दाढ़ी है, उसके घुटनों तक लंबी दाढ़ी बढ़ गई है। और ये सोचता है कि एक ही दिन में मेरी इतनी बड़ी दाढ़ी कैसे बन गई। RIP VAN WINKLE was puzzled. वो तो एकदम चौंक जाता है, उसको आश्चर्य होता है। He believed that he knew most of the village folks well, but today he could not see anyone who was known to him. अब वो जिस गाँव में रहता है वो अपने गाँव वालों को तो पहचानता है, लेकिन अभी ये गाँव में आने के बाद तो उसको एक भी ऐसा चेहरा नहीं मिला जिसको वो पहचानता हो। The children made fun of him, running behind him. बच्चे जब इसको देखते हैं कि लंबी दाढ़ी है, एक बूढ़ा है, ठीक है, अजीब सा दिख रहा है, तो बच्चे उसको चिढ़ाते हुए उसके आगे पीछे दौड़ते हैं। Rip Van Winkle stopped by a place where there had been a school and asked the crowd that had gathered, Where is the schooner the school master. अब वो चलते चलते एक स्कूल के पास आता है। उस स्कूल को तो वो पहचानता है, जब वो गांव छोड़ के भी गया था तब वो स्कूल वहाँ था और वहाँ पे भीड़ इकट्ठी थी। तो उसमें से किसी को वो ये पूछता है कि स्कूनर, यानी एक इंसान का नाम है वो, जो कि वहाँ का प्रिंसिपल था। तो पूछता है ये स्कूनर कहाँ है, जो कि यहाँ के प्रिंसिपल थे। Somebody said, oh Schooner, he went to the war in 63 and never came back. तो कोई ऐसा जवाब देता, वो आप स्कूनर के बारे में पूछ रहे हो, वो तो सिक्सटी थ्री में ईयर, जैसे अभी ट्वेंटी चल रहा है ना, टू थाउजेंड ट्वेंटी, वैसे सिक्सटी थ्री था ये स्टोरी जब थी। बोले वो तो आ, लड़ाई में जब लड़ाई हो रही थी तो वो मिलिट्री में चला गया और अब फिर बाद में वापस आया ही नहीं है। And Van Demel asked Rip Van WINKLE. अब वो किसी और इंसान के बारे में पूछता है जिसका नाम वैन डेमल होता है। He died eighteen years back. तो कोई जवाब देता वो तो अठारह साल पहले ही उसकी डेथ हो गई है। Said another voice in the crowd. Rip Van WINKLE thought, am I going mad? Have I slept all this year on the mountain? अब इन लोगों की बातें सुनकर वो सोचता है कि क्या मैं पागल हो रहा हूँ, क्या मैं इतने सालों तक पहाड़ों में सोया पड़ा रहा। Finally Rip Van WINKLE asked, does anyone here remember Rip Van WINKLE? अब रिप जो है अपना डाउट क्लियर करने के लिए उन भीड़ में से जो भीड़ में खड़े लोगों को पूछता है क्या इसमें से कोई RIP VAN WINKLE को जानता है। वो अपने बारे में ही पूछ रहा है उन लोगों से। A woman said, yes, he was my father. He went up to the mountain 21 years back but never returned. His dog came back without him. तो भीड़ में से जो लोग इकट्ठा थे उसमें से एक औरत जवाब देती है, हाँ मैं जानती हूँ रिप वैन को, वो मेरे पापा थे। वो ट्वेंटी वन ईयर्स पहले हमको सबको छोड़ के पहाड़ों के ऊपर चले गए थे। साथ में जो उनका डॉगी था वो तो वापस आ गया, लेकिन मेरे पापा कभी वापस नहीं आए। Rip Van was Wink, Rip Van WINKLE was overjoyed. He said, Daughter, it is me, Rip Van WINKLE. Don't you recognize me? अब ये उस औरत की बात सुनकर रिप बहुत खुश हो जाते हैं उस, और वो बोलता है, बेटा आपने मुझे नहीं पहचाना, मैं ही तुम्हारा पापा हूँ। Oh my father, it is really you? Where have you been all this while? Said his daughter. Father and daughter hugged each other. बेटी को भी विश्वास नहीं होता है और बेटी बोलती है, पापा ये आप ही हो और आप इतने सालों तक कहाँ थे?
Rip Van Winkle had indeed slept for twenty one years. अब पापा और बेटी एक दूसरे के गले लगते हैं, यानी बेटी को विश्वास नहीं होता है कि उसके पापा वापस आ गए। और सच में रिप जो पानी पीता है, जो फनी लुकिंग मैन लोगों के साथ जो मग लेके वो तीन बार पानी पीता है ना, वो कुछ ऐसी चीज़ थी जिसके वजह से रिप जो है एक दो दिन नहीं सोया था, वो ट्वेंटी वन ईयर्स के लिए सो गया था। ठीक है, वो वापस कब लौटा था उसके गाँव में? ट्वेंटी वन ईयर्स के बाद। तो जो लेज़ी इंसान होते हैं ना, उनके साथ इस तरीके का कुछ ना कुछ हादसा होता है। तो हमको क्या करना चाहिए? हमेशा एक्टिव रहना चाहिए, रिप की तरह सोते नहीं रहना चाहिए। हमारा जो भी काम हो वो टाइम पे करके कंप्लीट कर देना चाहिए। ठीक है ना? तो ये यहाँ पे ये स्टोरी कंप्लीट हो जाता है।